अलो दोस्तों एक बार फिर से वेलकम है आपका इंडिन पिटारा पर आज प्रस्तित है आपके सामने दे मर्चेंट अब वैनिस प्ले का नौवा भाग इससे पहले के भाग भी हमारे चैनल पे मौजूद है नीचे डिस्क्रिप्शन में इनके लिंक दियो है उन लिंक्स पे जाके आप पहले वाले भागों को भी जरूर देखें तो इस पार्ट की समरी यह है कि सेलावीनो और ग्रेशी ने शैलो की घर के आगे मिलते हैं क्योंकि लोरेंजो उस तिन जो है शैलो की बेटी जैसिका को भगा के ले जाने वाला है लेकिन सारे पहुंच गए होते हैं ल लड़के कि कपडे पैने होते हैं और उसके बाद वह एक बक्सा डिदंजो को देती है जिसमें फैसे होते हैं सुनेचांदी के जेवर होते हैं और उसके बाद और यहां पर यह scene खत्म हो जाता है, तो चलिए इसे देखते हैं line by line, इस शालोग के घर के आगे यह सब हो रहा है, वो जम्मा हुए है, enter the maskars, उसके पास जो maskars, मतलब जो party में एक खास dress लगाके, मोखोटे लगाके की जाने वाली party होती है, उसके dress में यह लोग आते हैं, तो ग्रेशी नहीं कहता है, this is the penthouse under which Lorenzo desired us to make stand, penthouse का जाता है, एक महंगे flat को, जातर यह नदी वगर के किनारे, समंदर वगर के किनारे होते हैं, तो यह जायलोग का घर होता है, तो ग्रेशी नहीं कहता है, कि इसी घर के आगे, Lorenzo ने हम से कहा था, कि हमें wait करनी है, Celerio, his hour is almost past, और क्योंकि Lorenzo वहाँ पर आया नहीं होता, तो Celerio कहता है, उसका जो time है, वो तो हो चुका है, लेकिन वो अभी तक यहां नहीं है, यह आश्चरी की बात है, वो अभी तक नहीं है, for lovers ever run before the clock, क्योंकि जो प्रेमी होते हैं, वो हमेशा time से पहले आते हैं, Celerio, oh ten times faster, Venus's pigeons fly, वो Venus कहते हैं प्रेम की देवी को, और Venus का जो रत होता है, उसको फाकता है, या जो कभूतर होते हैं, वो उड़ाते हैं, या उनके आगे होते हैं वो रत के, तो Celerio कहता है कि जो Venus की जो कभूतर हैं, उससे भी दस कुना जल्दी प्रेमी आते हैं, क्योंकि वो जो अभी अभी जो प्रेम हुआ है, जो कसमे वादे हुए हैं, उसको वो पूरी तरह से रखना चाहते हैं, और इसलिए वो जल्दी आते हैं, जल्दी मिलते हैं, उन लोगों की तरह नहीं, जो की शादियां हो गई हैं, और काफी दिनों से शादी के बंधन में हैं, और वो पुराने रिष्टे नाते हो गए हैं, तो उन की तरह ये लोग नहीं होते हैं, ग्रैशीनो, that ever holds, तो ग्रैशीनो कहता है, हाँ, ये बात एक्तम ठीक है, who riseth from a feast with that keen appetite that he sits down, ऐसा कौन बंदा है, जो की किसी खाने पे बैठता है, और जब वो उठता है, तो उसकी भूख उतनी होती है, जितनी वो खाने से पहले बैठा हुआ था, तो ऐसा कौन सा घोड़ा होगा, जो पहले दोड चुके कदमों पे, फिर से उसी मस्ती के साथ, उसी एनरजी के साथ दोड़ेगा, तो एक बार जो घोड़े ने सरपट ले ली होती है, जिस रास्ते से, तो तो उस रास्ते पे अगर आप उसे फिर ले जाओ, तो वो उस एनरजी के साथ नहीं दोड़ेगा, क्योंकि वो पहले ही कर चुका ही है, अब वो आगे एक्जम्पल देता है, कि हावला के यौंकर और प्राडिगल, दा इसका फैड़ पार्क फूट्स फ्रम हर नेथी पाई तो ग्रैशी नों यहाँ पे एक पानी जहाज का एक्जम्पल दे रहा है, वो कहता है कि जब एक यंग यौंकर और प्राडिगल जो खर्चिला है, मतलब शुरू शुरू में जो पानी का जहाज होता है, इस का फैड़ पार्क रंगीन जंडों से जो सजा हुआ जहाज होता है, जब वो अपनी जगे से निकलता है पहली पहली बार यत्रा पे जाने के लिए, hugged and embraced by the strumpet wind, तो वो बहुत ही अराम से हवाँ से उसको धका दिया जाता है, उसे आगे बढ़ाया जाता है, how like the prodigal doth she return, और जब यही पानी जहाज वापिस आता है, तो उसकी हालत आप देख सकते हो, with over-weathered ribs and ragged sails, मौसम से जूजा हुआ, मौसम से सताया हुआ, उसकी पसलिया होती है, मतलब उसका जो structure होता है, वो ऐसा हो जाता है, उसके जो पाल होते है, जो sails होती है, वो भी टुकडे टुकडो में होती है, रेगड, lean lantern bagged by the strumpet wind, वो पतला हो गया होता है, पुराना हो चुका होता है, उसी हवाओं से, जिस हवाने पहले, उस पानी जहाज को यतरा पर जाने से पहले, हलके से पुश किया होता है, तो ग्रैशी ने यही कहने की कोशिश किया है, कि ज जब प्यार शुरू शुरू भी होता है, तो इसमें बहुत सारी energy होती है, उतावले होते हैं लोग, और एक बार जब इस प्यार का purpose पुरा हो जाता है, जब जिस चीज को पाने की चाहत भी सारी energy होती है, वो चीज एक बार जब मिल जाती है, तो धीरे-धीरे इसका बुख करेंगे Lorenzo sweet friends your patience for my long abode तो Lorenzo कहता है दोस्तों आपका जो patience था मेरे लिए उसके लिए मैं thank you कहूंगा आपको not I but my affairs have made you wait ये मेरे कारण नहीं हुआ कुछ काम आगे थे मेरे जिसके कारण आपको इंतजार करना पड़ा when you shall please to play the thieves for wives जब आप लोग भी बीबियां भगाने के काम में लगे होगे I will watch as long for you then तो मैं भी तुमारे लिए wait करूँगा approach चलो आप चलते हैं here dwells my father Jew who is within तो यहाँ देखो मेरा जो ससूर है यहुदी वो रहता है और फिर वो आवाज देता है hello बई कौन है अंदर enter Jessica Arab in boys clothes Jessica फिर बालकनी प्याती है वो लड़के के कपड़े में होती है Jessica who are you कौन हो तुम tell me for more certainty I'll bet I'll swear that I do know your tongue तो वो शूर करने के लिए कि यह Lorenzo ही है वो कहती है कि कौन हो अपने बारे में बताओ और मैं जो तुम्हारी आवाज है उस आवाज से तुम्हें पहचान सकती हूं कि तुम कौन हो Lorenzo Lorenzo and thy love यह Lorenzo है तुम्हारा प्यार Jessica Lorenzo certain and my love indeed हां तुम Lorenzo ही हो और तुम मेरा प्यार ही हो और इस Lorenzo को यह तुम्हें मैं इतना प्यार करती हूं यह तुम्हारे अलावा और कोई नहीं जान सकता और फिर जो है Jessica उसे कहती है कि क्या मैं भी तुम्हारी हूं क्योंकि वो भागने वाली है तो उसके मन में भी थोड़ी बहुत डाउट है कि वो ठीक कर रही है गलत कर रही है तो वो confirmation लेना चाहती है Lorenzo से कि क्या तुम भी मुझे इतना ही प्यार करती हो Lorenzo heaven and thy thoughts are witness that thou art Aishwar जानता है और तुम्हारा मन जानता है कि तुम हो या मैं तुम्हें प्यार करता हूँ जैसे का here catch this cascade ये बकसा पकड़ो it is worth the pain जितना भी हम लोग कर रहे हैं आज परिशानी में है उसके लिए ये काफी होगा I am glad this night you do not look on me और मैं खुश हूँ कि आज की रात तो मुझे नहीं देख रहे क्योंकि वो लड़के की कपड़े में होती है तो थोड़ी ashamed होती है For I am much ashamed of my exchange क्योंकि जो मैंने change किया है उस पे मुझे शर्मारी है But love is blind and lovers cannot see लेकिन प्यार अंधा होता है और प्रेमी देख नहीं सकते The pretty follies that themselves commit और follies मतलब जो silly things करते हैं ये lovers प्रेम में For if they could, Cupid himself would blush अगर Cupid, Cupid की वही जगह है जो कामदेब की है और Cupid जो है Venus का बेटा है आपने देखा होगा एक छोटा सा बच्चा जो धनुषपान लेखे वो तीर मारता है प्यार वाला तो इनकी शरारते देखके इनकी बचकानी हरकते देखके जो Cupid है वो भी शर्मिंदा हो जाए उसे भी शर्मा है To see me thus transformed to a boy कि वो मुझे देख ले कि कैसे एक लड़की जो है लड़का बन गई है अब नीचे आओ तुम्हें मेरी टॉर्च पकड़नी है तो जो मनाटक होते थे पहले तो electricity नहीं होती थी तो मशाल लेके खड़े होने वाले लोग होते थे तो वो कह रहा है तुम्हें वो करके मेरे साथ चलना है Jessica What must I hold a candle to my shames? अब जो मैं हूँ, जो मैं कर रही हूँ अब उसे मैं candle की light में भी दिखाऊं They in themselves good sooth are to to light ऐसा लगता है कि मैं एक चरित्र हीन औरत की तरह बहेव कर रही हूँ यह जो to to light लिखा हूँ है मतलब जिसे हर कोई देख सके तो यह जैसिका ने अपने चरित्र को बताने कोशिश किया एक तो मैंने ऐसे कपड़े पैने हुए हैं उपर से मैं घर से भी भाग रही हूँ तीसरी बात मैं आप candle लेके चलूंगी तो मैं उन ओरतों की तरह हो जाओंगी जिनका चरित्र देखा जा सकता है क्योंकि जो torch उठा के चलने वाला होता है उसने प्रकाश को और प्यार को लाना होता है लेकिन मैं जो है अंधेरे में ही रहना चाहूंगी तो वो चाहती नहीं है कि उसे कोई देखे Lorenzo, so are you sweet even in the lovely garnish of a boy Lorenzo कहता है कि तुम तो छुपी ही हुई हो क्योंकि तुमने एक बहुत ही प्यारी सी ड्रेस पहने हुई है एक लड़के की बट कामेटर्स तो चलो अब चलें For the close night doth play the runaway क्योंकि जो रात का समय होता है ये जल्दी चला जाता है और हमें जो है बैसेनियों की घर पे जो पार्टी हो रही है जो खाने का इंदजाम है वहाँ पे भी जाना है Jessica I will make fast the doors मैं किवार लगा देती हूं And gild myself और gild मतलब मैं कुछ पहन लेती हूं सोने का जो जेवर वगर है वो लेके भागने के मूड में होती है वो With some more ducats और कुछ और जो सोने के सिक्षे हैं जो पैसे हैं मैं वो भी ले लेती हूं And be with you straight और उसके बाद मैं तुमारे साथ जल्दी आ जाऊंगी Exit abab उसके बाद वो बालकनी से चली जाती है Greshino Now by my hood a gentle and no Jew Greshino ने कहता है कि Hey Ishwar ये जो औरत है ये यहूदी नहीं हो सकती क्योंकि वो इतनी अच्छी है Lorenzo फिर कहता है Be sure me But I love her heartily तो यहां be sure का मतलब है Be sure तुम इसे मेरी चला की कहलो या कुछ भी कहलो लेकिन मैं उसे दिल से प्यार करता हूँ For she is wise वो बुद्धिमान है If I can judge of her अगर मैं उसकी तुलना कर सकूँ And fair she is If that mine eyes be true और सुन्दर भी बहुत है अगर मेरी आखें सही कह रही है And true she is As she hath proved herself और वो इमानदार भी है जैसे कि उसने अपने आपको परमानद किया है And therefore like herself Wise, fair and true Shall she be placed in my constant soul और क्योंकि वो सुन्दर है बुद्धिमान है ठीक है तो वो मेरे आत्मा में हमेशा के लिए रहीगी तो या लोरंजो ने Jessica के प्यार में कुछ शब्द कहे है Enter Jessica below उसके पाद Jessica नीचे आती है What art thou come? Oh gentleman away तुम लोग सब यहीं पे हो अच्छा अब हम चलें हैं से Our masking mates by this time for us stay क्योंकि ये masking वाली party में ये जो दोस्त हैं उसमें जो participate कर रहे हैं वो हमारे लिए इंतजार कर रहे हैं Exit with Jessica and Solario उसके बाद Jessica and Solario महाँ से चले जाती है Enter Antonio अब Antonio आता है Antonio Who is there? कौन है वहाँ पे? Grashino Senior Antonio तो Grashino Antonio को देखके पूछता है तुम यहाँ कैसे? 5-5 Grashino Where are all the rest? Grashino दूसरे लोग कहा है It's 9 o'clock 9 बज़े हैं Our friends all stay for you और हमारे जो दोस्त हैं वो सारे तुमारे लिए इंतिजार कर रहे हैं No mask tonight आज जो party थी हमने रखी थी वो अब नहीं होगी The wind is come about हवा ठीक से चल रही है Basinio presently will go abroad और जो Basinio हैं वो अभी विदेश के लिए निकले गा या बाहर के लिए निकलेगा तो उसका मतलब है Balmond के लिए वो जाने वाला है I have sent 20 out to seek for you और मैंने 20 लोग भीज़े हैं तुम्हें धूनने के लिए I am glad aunt चलो ये मुझे भी ठीक लगा I desire no more delight than to be under sail and gone tonight मैं भी नहीं चाहता कि मैं party में जाऊं और मैं चाहता हूं कि मैं जहाज पे चड़के आज रात ही निकल पड़ों accent और उसके बाद ये सारे चले जाते हैं तो दोस्तों ये था इस पार्ट का Hindi translation अपने कमेंट्स हमें जरूर दें हमें बताएं कि ये पार्ट आपको कैसा लगा और जल्दी एक दूसरे पार्ट में आपसे फिर मुलाकात होगी तब तक के लिए गुद्बाइ